हेलो फ्रेंड्स, क्या आपने कभी हरे मटर की पूड़ी बनाया है? ये खाने में बहुत ही लाजवाब लगती हैं और ज़्यादा समय भी नहीं लगता है और कम सामान में आसानी से बनकर तैयार हो जाती हैं, ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो फ्रेंड्स, और यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विज़िट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए, ये हम मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाएँगी। तो इसके लिए हमने हरा मटर ले लिया है, इसे मिक्सर में ट्रांसफ़र कर देते हैं। अभी वैसे भी ठंड के सीज़न पे बहुत ही आसानी से हरे मटर मिल जाते हैं और सस्ता मिलता है। और इसमें पाँच से छः लहसुन मिला दिया है, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा उसे भी कट कर लिया था। और आप स्वादानुसार इसमें हरी मिर्च मिला सकते हैं। वन टीस्पून जीरा मिलाते हुए बारीक इसको अच्छे से पीस लेते हैं मिक्सर में। अब हम नेक्स्ट तैयारी की तरफ़ चलते हैं। गेहूँ का आटा ले लिया है, इसमें हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर मिला देते हैं। हाफ़ टी स्पून गरम मसाला ऐड कर देते हैं। स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दीजिए आप। और ये हाफ़ टी स्पून अजवाइन ले लिया है तो अजवाइन को हम हाथ से ऐसे क्रश करके डालते हैं तो ऐसे में ये बारीक हो जाता है और अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। और थोड़ा सा सौंफ ले लिया है तो सौंफ को भी इसी तरह से हाथ से बीच में क्रश कर लिया और इसको भी ऐड कर देते हैं। इसमें स्वादानुसार नमक ऐड कर देंगे। और ये जो हमने मटर को अच्छा पीस लिया है मिक्सर से तो उसको भी इसमें मिला देते हैं। फ्रेंड्स, बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाती हैं, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और खाने में तो इतनी ज़्यादा लाजवाब कि आप इसको डेली बनाकर खाएँगे। हरी धनिया को भी इसमें बारीक काट कर ऐड कर दिया। आप चाहें तो हरी मिर्च काट कर डाल सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें दो टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल मिला दिया है। बहुत ज़्यादा हमको मोयन डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल इसमें ऐड कर दें। अच्छे से इसका डो तैयार कर लेते हैं। इसको अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं, उसके बाद ही हम आवश्यकता अनुसार इसमें पानी मिलाएँगे। तो फ्रेंड्स, इसके लिए हमने थोड़ा गर्म पानी करके ही इस आटे को गूंधा है ताकि ये आटा अच्छे से गूँथ कर तैयार हो जाए और जो भी मसाले वगैरह अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएँगे। तो इसको हमने अच्छे से गूँथ लिया है और इसको गूँथने के बाद हमको करना ये है कि बाद में हम थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल ले लेंगे हाथ में और अच्छे से इसकी मालिश कर देंगे। आटे को हमको बहुत ज़्यादा सख्त नहीं गूँथना है, नॉर्मल, ना तो ज़्यादा टाइट हो ना ही ज़्यादा सॉफ्ट। और इसको हम आधा घंटे के लिए रख दिए थे रेस्ट करने के लिए। आधा घंटे बाद हम इसकी पूड़ियाँ तैयार करते हैं। आप इसकी छोटी बड़ी जैसे भी लोई बनाकर तैयार कर लें जैसा भी। और इसको हम थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसका पूड़ी बनाएँगे।
तो रोटी बेलने वाले बटा बेलन को हमने ऑयल से ग्रीस कर लिया है और इसकी हम गोल मटोल छोटी बड़ी जैसे भी आप बनाना चाहते हैं पूड़ी, वैसे बना सकते हैं। हमने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है, रिफाइंड ऑयल को। तो रिफाइंड ऑयल हमारा गर्म हो ही चुका है तो इसकी हम पूड़ी तैयार करते हैं। फ्रेंड्स, आपको सच में खाने में बहुत ही मज़ा आएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगती हैं। और आप भी देख लिए ना कि कुछ भी ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं रहती। बस आप जब भी आटा गूँथें तो आटे को आधा घंटे के लिए रेस्ट के लिए रखें ताकि आटा अच्छे से फूल जाए तो हमारी पूड़ी अच्छी फूली फूली बनती हैं। पूड़ी बनकर तैयार हो गई हैं, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती हैं, आप इसका टेस्ट नहीं भूल सकते हैं। तो आप इस ठंड के सीज़न में इस हरे मटर की पूड़ी को ज़रूर एंजॉय करें और इसको आप दही के साथ लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर डाल के खाएँ, हरी चटनी के साथ खाएँगे तो आपको खाने में बहुत ही मज़ा आएगा। तो फ्रेंड्स, आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा? यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप लाइक करते हैं तो मुझे मोटिवेशन मिलता है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करें। ओके फ्रेंड्स, टेक केयर, जल्द ही मिलते हैं। Bye bye.